Anil Parab पर कसे ईडी के शिकंजे को लेकर के दोस्तों maharashtra से इस वक्त एक बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। दरअसल Money laundering मामले में आज shivsena के नेता और maharashtra सरकार में मंत्री Anil Parab पूछताछ के लिए एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के सामने पेश नहीं होंगे। अब वो ईडी को अपना जवाब अपने वकील के जरिए ही देंगे। दरअसल Anil Parab एक प्री स्केड्यूल इवेंट के लिए आज mumbai से बाहर गए हुए हैं, ये मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है, इसलिए वो आज एजेंसी के सामने पेश नहीं हो पाएंगे। गौरतलब है कि ईडी ने मंत्री Anil Parab को आज यानी कि बुधवार को पूछताछ के लिए दफ्तर बुलाया था। ऐसा नहीं है कि Anil Parab maharashtra सरकार के पहले मंत्री हैं जिन्हें ईडी ने समन जारी किया है। इससे पहले ईडी ने maharashtra सरकार में मंत्री रहे anil deshmukh, नवाब मलिक और प्राजक्ता तानेपुरे के खिलाफ भी ऐसी ही कड़ी कार्रवाई की थी। आपको बता दें कि maharashtra के मंत्री Anil Parab के खिलाफ में छब्बीस मई से ही छापेमारी चल रही है। दरअसल परब पर maharashtra में मंत्री रहते हुए करोड़ों रुपए की रिश्वत लेने का भी गंभीर आरोप लगा है। वहीं पिछले महीने ईडी ने इन मामलों में परब के सात ठिकानों पर एक साथ रेड भी मारी थी। इसके अलावा Anil Parab पर एक और आरोप है कि दापोली में बना उनका रिजॉर्ट नियमों का उल्लंघन करके ही बनाया गया है। वहीं bjp नेता किरीट सोमैया की नजर सबसे पहले परब के इस रिजॉर्ट पर पड़ी थी, जिसके बाद में केंद्रीय वन विभाग ने इसे तोड़ने का भी आदेश दे दिया था। तो फिलहाल ईडी के दफ्तर से ये खबर निकल करके सामने आ रही है कि Anil Parab ईडी के दफ्तर में नहीं पहुंचेंगे। इसके पीछे की वजह यह बताई जा रही है कि वो प्री स्केड्यूल इवेंट के लिए दिल्ली से बाहर गए हुए हैं, लिहाजा अब उनके वकील ही इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के दफ्तर में जवाब अपना लिख करके भेजेंगे। लेकिन जो है कब तक बचते हुए दिखाई देंगे। anil deshmukh ने भी बहुत सारे दरअसल समन को इग्नोर किया था, एक के बाद एक समन जारी किए जा रहे थे, लेकिन anil deshmukh लगातार अंडरग्राउंड थे, वो ईडी के दफ्तर में नहीं पहुंच रहे थे, लेकिन जैसे ही पहुंचे उनकी गिरफ्तारी हो गई। तो वही अब Anil Parab के साथ भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। Anil Parab ईडी के दफ्तर में नहीं पहुंचे, अपने वकील के जरिए जो है उन्होंने जवाब देने के बारे में जो है बताया है और बताया कि भाई वो इसलिए शामिल नहीं हो सकते पूछताछ के लिए, इंटरोगेशन के लिए, क्योंकि वो mumbai से बाहर गए हुए हैं। लेकिन अगर एक आम आदमी अगर इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को ऐसे अगर कहता है कि उसके पास में आज कुछ ज़रूरी काम फंस गया था जिसकी वजह से वो पूछताछ में सहयोग नहीं कर सकता, तो यकीनन मैं कह सकता हूं कि कोई भी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी उसको घसीट करके लेकर जाएगी। तो फिर नेताओं के लिए रूल अलग क्यों? इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे रिपोर्ट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।